अरे पाइल तो इतनी छोटे घर में सास कैसे ले लेती है यार मुझे से तो दो मिनट रुका भी नहीं जा रहा इससे बड़ा तो मेरे नोकर का रूम ही होता है जितना बड़ा तेरा पूरग घर है लेकिन बेचारी तो कल भी क्या सकती है गरी परिवार में जो तेरी शादी हो अरे बातों बातों में मैं तो भूली गी कल मेरी बेटी का जनम दिन है आज जाना ठीक है अरे छोटी तो इतने दिन बाद मेरे घर आई है मैं तुझे ऐसे नहीं जाने दूंगी खाना खा कर ही जाना मैंने दाल चावल बनाए है तुझे बहुत पसंद है ना अब मैं एक अ पाल चाल वगेरा नहीं ये सब तुझे ही मुबारक हो ये खाकर मैं अपने टेस्ट खराब करना नहीं चाहती इस तरह से तारा अपनी बेहन को नीचे दिखाकर अपने घर वापस आ जाती है पाइल को अपनी बेहन की यह शब्द बहुत ज्यादा चुबते हैं और वह बहुत पत्रोती है अगले दिन पाइल उसकी बेटी मुन मुन और उसका पती सुमित तीनों तारा की बेटी के जनम दिन में आ जाते हैं तारा के घर पर सभी महमान बहुत ज्यादा अमीर अमीर आय थे बस एक पाइल ही गरीब परिवार से थी तभी कुछ औरते पाइल का मज़ा कहती हैं अरे तारा तुमने अपनी बेटी के जनम दिन पर इन गरीबों को क्यों बुलाया इनके कपड़े तो देखो इनके अंदर से कितनी बदबु आ रही है ऐसा लग रहा है काफी दिन से नहाई भी नहीं है इतनी बड़ी शांदर पार्टी में ऐसे गरीब लोगों को क पार्टियां देखी होंगी इन्हें तो दोसमें का खाना नसीब हो जाए वहीं बहुत बड़ी बात है मैंने सोचा इनकी बेटी पेचारी ने कभी केक तो खाया नहीं होगा तो मैं अपनी बेटी के पार्टी में ही पुला लेती हूं यह भी देख लेंगे कि आमीर लोग अ कैसे सेलीबरेट करते हैं अरे वाड तारा बेटा तुम्हारा दिल तो बहुत बड़ा है कि तुम अपने नोकरों को भी इतनी इज़़त देती हो वन्ना आज के टाइम में कहा नोकरों को कोई कुछ समझता है अपनी और अपने परिवार की इतनी ज्यादा इंसल्ट होती है देख पायल को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ चाता है और वह पूरी पार्टी में सब के सामने तारा को एक खिचा कर जोर से थपड मारती है और उसे कहती है तारा मैं गरीब जरूर हूँ लेकिन कभी मैंने किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया और तुम मेरी चोटी बहन होकर इस तरह से मेरी इंसल्ट कर रही हो तुम्हें थोड़ा भी अंदाजा नहीं है कि तुम्हारे यह शब्द मुझे किस तरह से दुख पहुचा रहे है मेरा आत्मे विश्वास चोर चोर हो गया तुम मुझे अपनी नोकरानी की बेटी बता रही हो अगर तुम्हें मुझे इतनी ही प्रॉब्लम थी तो तुमने मुझे बुलाय है क्यों मुझे तो शर्मा रही है तुम्हें अपनी बेहन कहते हुए तुम धन दौलत की चकहल चौद में इतनी अंदी होगी कि तुम्हे को समझ में ही नहीं आ रहा अच्छा बुरा कुछ भी नहीं पाइल की बच्चे तेरी एहमत कैसे होई तो पता नहीं खुद को क्या समझने लगते हैं मेरी ही गलती थी कि मैंने तुझे इतनी बड़ी पार्टी में बुला लिया अभी के अभी यहां से चली जा वरना धक्ये देकर तुझे यहां से निकाल दूंगी हाँ हाँ मुझे भी कोई शोक नहीं है तुम जैसी घमंडी और बत्तमिज बेहन के मुह लगने का आसे हमारा जो भी रिष्टा नाता था वह सब खतम ऐसा कहकर पाईल अपने घर वापस आ जाती है वहीं दूसरी तरफ तारा पाईल के इस बड़ताव से बहुत ज़्यादा चुड़ जाती है और वह मन ही मन उससे बदला लेनी की सोच लेती है ऐसे ही कुछ दिन बीट जाते हैं पाईल का परिवार पहले ही गरीबी में अपन जीवन वियतीत कर रहा था लेकिन पाईल इस बद से अंजान कि उसके उपर एक मुसीबत और आने वाली है हमेशा की तरह आज भी सुमित खेतों से काम करके घर वापस आ रहा था कि तभी एक कार सुमित को ठकर मारकर चली जाती है और उस एक्स डिट में सुमित की टांगे तूट जाती है घर में जो भी जमा पूंजी थी वह सब सुमित के इलाज में लग जाती है यहे देखकर सुमित को बहुत दुख होता है और वह पाईल से कहता है पाईल मैं तो चारपाई पर बैठ गया और जो पैसे घर में जमा थे वह सब मेरे इलाज में लग गए अब क् पड़ी उपर वाले को हमारे उपर जरा भी रहम नहीं आता दो समय का खाना पहले ही हम इतनी मुश्किल से खा रही थे और अब तुम्हारे एक्सिडेंट के बाद तो दाने दाने को तरस गए मैं मेरी बेटी को भूकर नहीं देख सकती मैं भूक के मारे कैसे तड़प रही है मुझसे उसकी तरपन देखी नहीं चाती सुमित इसलिए मैंने सोचा है कि मैं काम करने जाओंगी घर में चार पैसे आएंगे तो हम दो समय का तो खाना खा ही सकते हैं ऐसा कहकर पाइल काम डोड़ने निकल जाती है और उसे एक शोरूम पर नौकरी मिल जाती है अब पाइल सुबह से लेकर शाम तक शोरूम पर नौकरी करती और जो पैसे मिलते उससे अपने घर का गुजर बसर कर रही थी अब पाइल के हालत पहले से थोड़े बहतर हो जाते अब पूरे परिवार को दो समय का खाना खाने के लिए मिल रहा था और सुमित की तबिद भी धीरे धीरे ठीक हो रही थी ऐसे ही एक दिन उस शोरूम पर तार आती है और वह पाइल को दिखकर सोचती है अच्छा तो ये गरीब यहाँ पर काम कर रही है पाइल उस दिन तुने मुझे थपड़ मरकर अच्छा नहीं क्या अब देख मैं तेरे साथ क्या करती हूँ तेरा पती बीमार है ना और तु घर चलाने के लिए यहाँ पर नोकरी करती है अब देख मेरा शातिर दिमक करता क्या है ओ हेलो मुझे यह लहंगा नहीं चाहिए नहीं नहीं इसका कलर अ तुमाशा मत करो मुझे अच्छी तरह से समझ आ रहा है कि तुम कुछ नहीं खरेदोगी बस ऐसे ही मेरा टाइम वेस्ट कर रही हो पाइल तारा से ऐसा कह रही थी कि तभी तारा चुपके से एक लहंगा फार देती है और वहां से खुशकर चली जाती है शाम हो जाने के बा देड़ लाग का था और दुपहर मैंने तुम्हारे हाथ में ही इसे देखा था उसके बाद इसे किसी ने छुआ भी नहीं यह तुम से ही फटा है इसलिए चुप चाप इस लहंगे के डेड़ लाख रुपे तुम्हें देने होंगे वरना पुलिस को बलाने में मुसे ज्या कर बहुत खुश हो रही थी कि वह जैसा चाहती थी वैसा हो गया पाले रोते हुए अपने घड़ जा रही थी अरे यह क्या हो गया जरूर यह सब कुश तारा ने चान बोच कर क्या है दुपहर वही लहंगे देख रही थी उसने मुझे यहां से निकलवाने के लिए यह सब कुश क्या होगा अब मैं डेड़ लाख रुपे का नुकसन कैसे भरूँगी और अगर पैसे नहीं दी तो मैं चेल चली जाओंगी नेरी मासुम बच्ची मेरा बिमार पती यह सब क्या हो गया इस तरह से पाइल बहुत रो रही थी तब ही पाइल की नजर जंगल में एक गुफा के उपर जाती है जिसके अंदर से बहुत तेज रोशनी आ रही थी पाइल उसके अंदर जाकर देखती है तो एक बुड़ी औरत बीमार चारपाई पर लेटी थी और उसके पास सोवने औ तुम देख रही हो, यह मेरे जादूई सोने और चांदी के लहंगे हैं। बेटा, अगर तुम जादूई चांदी का लहंगा चुनती हो तो तुम्हें बहुत सारी धन दोलत मिलेगी। इतनी धन दोलत की तुम्हें किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होगी। और अगर तुम जादूई सोने का लहंगा चुनती हो तो तुम्हें धन दोलत नहीं मिलेगी बलकि इसके बदले तुम्हें मेरी सेवा करनी होगी। इसके जादूई शक्ती से और तुम्हारी सेवा से मैं बिल्कु ठीक हो जाऊंगी। अब तुम्हारे हाथ में है कि तुम सेवा से और जादूई सोने के लहंगी की शक्तियों से आप ठीक हो जाएंगी तो मुझे धन दोलत नहीं चाहिए मैं आपके सेवा करूंगी। पायल के इतना कहते ही वह बुड़ी ओरत एक परी के रुप में आ जाती हैं और पायल से कहती हैं बेटा तुम कितनी अच्छी ह इसलिये बस तुम्हारी परिक्शा ले रही थी यह जादी सोने का लेंगा इससे जत्नी चाहो तुसरी धंदौलत ले सकती हो परी की पाते सुनकर मुझे बहुत खुश हो जाती है और वह जादिल सोने का लहंगा लेकर घर आ जाती है उससे धन दोलत लेकर शोरूम मालकीन के सभी पैसे लोटा देती है और अपने लिए एक महल जैसा घर ले लेती है सुमित कभी बहुत बड़े होस्पिटल में इलाज कराती है और अपना एक बहुत लहंगों का शोरूम खौल लेती है देखते ही देखते पैल के पास चार पांच बंगले तीन चार गाणिया और मुन मुन बहुत बड़े स्कूल में पहले जा रही थी जब इस बात की खबर तारा को लगती है तो वह गुस्टे से लाल पिली हो जाती है और पैल से और भी ज लेने के लिए मैंने उसे इतना बड़ा नुकसान पहुचाया आज तो उसे जिल में होना चाहिए था लेकिन नहीं अचानक इतनी जद अमीर हो गई मुझे पता तो लगा नहीं हो सकती ऐसा सोचकर तारा पाइल के घर जाती है तो वह पाइल को कहते हुए सुन लेती है कि ज जैसा ही कहती है जैसा कि उसने पाइल से कहा था तब ही वह उस बुढ़ी और से कहती है बुढ़िया तो उन्हें क्या मुझे बेवकुप समझा है जो इतनी सारे धन दोलत छोड़कर मैं तेरी सेवा करूंगी मेरी बला से तो मरती है तो मढ़ जा मुझे कोई परवा नहीं ह मुझे तो बस जादवी चांदी का लहंगा चाहिए इससे में बहुत ज्यादा अमीर हो जाओंगी उस पाइल की 25 से भी ज्यादा चल चल हट मेरे रास्ते से ऐसा कहकर तारा जादवी चांदी का लहंगा अपने साथ घर लेकर आ चाती है और घर आकर जैसे ही उसे पहन कर ध सालच का और बुरे कर्मों का फल बहुत अच्छी तरह मिल जाता है और वहीं दूसरी तरफ पाइल के अच्छे सा भाव की वज़ह से वह अपने परिवार के साथ हसी खुशी रह रही थी एक बार की बात है रामपुन नामक गव में अरादिय अपनी सोतेली मसुमन और सोते अरादिय वह काली थी लेकिन साभाव की बहुत अच्छी थी लेकिन उसकी इन अच्छाईयों से किसी को कोई मतलब नहीं था हमेशा सब उसे दुद्ध कारते थे यहां तक कि उसकी सोतेली मा और सोतेली बहन भी उससे बिलकुल प्यार नहीं करती थी ऐसे ही एक दिन तारा अच्छे से तयार होकर अपनी दोस्त की शादी में जा रही थी तब यह अरादिया कहती है दीदी लगता है आप अपनी दोस्त की शादी में जा रही है क्या मैं भी आपके साथ जा सकती हूँ तुने अपने शकल देखी है काली कलूटी बंदरिया ऐसा लगता है जैसे कोईले से अभी निकल कर आई है और अगर मैं तुझे अपने साथ लेकर जाओंगी तो मेरी कितनी ज्यादा इंसल्ट होगी कहा मैं परियों की तरह सुन्दर और कहां तू धार्दी पर पोज इसलि अपनी मा को सब पताती है कि अराध्या उससे क्या कह रही थी यह सुनकर सुमन को बहुत ज्यादा गुसा आ जाता है सुमन बेचारी अराध्या की बहुत ज्यादा पिटाई करती है और उससे कहती है तेरी हिमत कैसे हुई मेरी बेटी की दोस्त की शादी में जाने की क्या त तुझे देख ले तो उसे कई दिन तक नहीं पता नहीं वह कौन से मनहुस घड़ी थी जब मैंने तेरे बाब से शादी की अगर मैं तेरी काली शकल देख लेती तो कभी शादी ना करती मुझे तो जैसे बस सुरत लोगों से सख नफुरत है चल जा घर में इतने सारे काम पड होती है और घर के काम करने में जूट जाती है हमेशा अराध्या के साथ ऐसा ही होता था ऐसे ही समय बीत रहा था तारा और अराध्या का जनम दिन एक ही साथ आता था तारा के जनम दिन के लिए सुमन महंगी महंगी ड्रेस लेकर आती है और पेचार अराध्या को एक भी ड्र कराई हैं लेकिन मेरे लिए कुछ भी नहीं अगर एक सस्ती सी ड्रेस मेरे लिए भी ले करा जाती तो कितना अच्छा होता काली कलूटी बंदरिया तुझे कितनी बार समझाना पड़ेगा कि तो इस घर की पेटी नहीं है नौकरानी है नौकरानी और मम्मी ने इतने सारे महमा महमानों को बिलाया है उनका खाना बनाना उन सब ही महमानों को एटेंट करना वहे कौन करेगा वहे सब कम तेरा है इसलिए चुप-चाप काम कर जनम दिन सैलिब्रेट करने के सपने देगरा छोड़ दे नहीं नहीं बेटा, मैं नहीं चाहती कि कल ये तेरे जनम दिन पर महमानों के सामने आए, मेरी तो नाक ही कट जाएगी जब सबको पता चलेगा कि काली कलूटी बत सूरत मेरी सोतेली पेटी है, तो कहां चांद जैसे सुन्दर और ये कहां, मन होस तो मेरी बात कान खोल कर सुले, घर को सजा कर, अच्छे अच्छे पक्वान बना कर, सभी तैयारिया करकर, यहां से अपनी शकल दफा कर लेना, समझ जनम दिन पर मुझे एक सस्ती सी ड्रेस दिला दो, वह दिलाना तो बहुत दूर की बात है, आप तो मुझे जनम दिन पर भी नहीं आने दे रही, सब को बला रही है, लेकिन मुझे नहीं, सिर्फ इसलिए, क्योंकि मेरा रंग काला है, पतारा की तरह सुद्दर नहीं हो, इ इसमें मेरी क्या गलती? कोई जनम दिन विश्क करने वाला भी नहीं था, बेचारी ऐसे ही फटे पुराने कपड़ों में, घर से बाहर एक पेड़ के नीचे बैठकर बहुत रोती है, अगर आज मेरे मात पितां से जिन्दा होती तो मेरा जनम दिन भी वो इसी तरह से धूम दाम से मनाते जैसे तारा दीदी का मनाया जा रहा है, मेरी सोते लिवा और सोते लिवा और सोते लिवा बेहन मुझसे इसलिए प्यार नहीं करती क्योंकि मैं काली हूँ बस सूरत हूँ, मेरी सोती लिम और बेहन को समझ में क्यों नहीं आता इस तरह से अराधिया बहुत ज़्यादा फूर फूर कर रो रही थी तब ही वहाँ पर एक बुड़ी ओरत आती है और वह अराधिया से कहती है लगता है बेटा तुम बहुत दुखी हो परेशान हो रो मत मैं तुम्हें एक परी के बारे में बताती हूँ जिसके पास जादुई सोने और चांदी की ट्रेस है अगर तुम उस परी की परिक्षा में पास हो गई तो तुम सोच भी नहीं सकती कि तुम्हें क्या मिल जाएगा यहां से सीधी चलती जाना ठीक है उस बुड़ी औरत की बाते सुनकर अराधिया चुप हो जाती है और जैसे की वह बुड़ी औरत अराधिया से कहती है वह वैसा ही करती है जंगल में सीधा चलना शुरू कर देती है कि तभी रास्ते में उसे एक जखमी हीरण मिलता है अरे तुम तो कितने प्यारे हीरण हो तुम्हें इस तरह से सखमी किसने क्या तुम्हें तो बहुत दर्द हो रहा होगा मैं अभी तुम्हारी मदद करती हूँ ऐसा कहकर अराधिया उस जखमी हीरण के जखमों पर जटी बूटिया लगाती है जब वह पहले से थोड़ा बहतर हो जाता है तो उसे हरी हरी घंज भी खिलाती है तबी वह खुश कर अराधिया से कहता है अराधिया तुम्हारा दिल बहुत बड़ा है शेशे की तरह साफ है तुमने मुझे जखमी देखा और तुरंत मेरी मदद की और मुझे पेट भर कर गांज भी खिलाई तुम बहुत अच्छी हो अराधिया उस हिरन की मदद करकर कुछ और दूर चलती है तो उसे एक पेड़ सूखा मिलता है जब प्यासा था और उसके आसपास बहुत गंदगी भी पड़ी थी अराधिया सूखे पेड़ को पाने पिलाती है उसके आसपास की गंदगी साफ करती है और कुछ दूर और चलत जादुई सोने और चांदी की ड्रेस हैं लेकिन परीजी तो कहीं पर भी नजन नहीं आ रही मैं क्या करूं अरादिया ऐसा सोच ही रही थी कि तभी जादुई सोने की ड्रेस से अवास आती है अरादिया मैं परी की जादुई सोने की ड्रेस हूं और मैं जानती हूं कि तुम् लेकिन अब तुम्हारे साथ बहुत बुरा पड़ताव करती हैं लेकिन अब तुम्हारी सारी परेशानी खत्म हो जाएंगी तुम मुझे पहन लो तुम दुनिया की सबसे ज्यादा सुन्दर लड़की बन जाओगी कोई तुम्हारे रंगरूप का मजाक नहीं उड़ाएगा सब तुमसे प्यार करेंगे प्यार अरादिया मैं भी परी की जादूई चांदी की ड्रेस हूँ मैं तुम्हें सुन्दर था तो नहीं देव सकती लेकिन तुम मुझे पहन कर परी के पाल जरूर जा सकती हो उनकी जान खत्रे में है एक चुडल उन्हें अपने साथ ले गई अगर अभी उनकी मदद नहीं की तो उनकी जान जा सकती है और तुम जादूई सोने और चांदी की ड्रेस में से सिर्फ एक ही ड्रेस चुन सकती हो अब तुम्हारे हाथ में है कि तुम परी की जान बचाना चाहती हो या फिर जादूई सोने की ड्रेस पहन कर सुन दरता हास मेरी वजह से किसी की जान बच सकती है तो मुझे सुन्दरता नहीं चाहिए मैं परी की जान बचाऊंगी इसलिए मैं परी की जादूई चान्दी की ड्रेस पहन कर उन्हें बचाने जाऊंगी ऐसा कहकर जैसे ही अराधिया जादूई चान्दी की ड्रेस पहनती है तो वह बिल अराधिया, सच में, तुम एक बहुत अच्छी लड़की हो, तुम्हारा मन बिल्कुल साफ है, जंगल में जो भी तुम्हें परिशान नजर आया, तुमने उन सब की मदद की, और यहां आकर भी तुमने लालच नहीं किया, इसलिए तुम्हें सुन दर्ता मिली है, मैं तो बस तुम्हारी परिक्षा ले रही थी, अराधिया, हैपी बस्टडे टू यू, चलो आज हम तुम्हारा बस्टडे परियों के साथ सेलिब्रेट करते हैं, ऐसा कहकर वह परी, अराधिया को अपने साथ ले जाती है, वहाँ पर बहुत सारी परियां थी, अराधिया बहुत ज़ खुश थी अराध्या सभी परियों को धन्यवत कहती है मैं अपने जनम दिन पर इतनी ज्यादा उदास थी मुझे नहीं पता था कि जब भी उपर वाला देता है छप पर फार कर देता है मुझे सुन्दरता भी मिल गई और मेरा जनम दिन इतनी धूम धाम से सेलिबरेट हुआ यह दिन में कभी नहीं भूलूंगी आप सभी परियों का दिल से धैन्यवाद अराध्या सभी परियों को धैन्यवाद कहकर अपने घर आ जाती है अराध्या को इतना ज्यादा सुन्दर देखकर दोनों मा बेटी का मुझ खुला का खुला रह जाता है अराध्या की बच्च से पहन कर वहें इतनी जादा सुनदर हो गई इसा सोचकर तारा भी जंगल में चली जाती है तो इसे भी जखमी हीरन मिलता है तारा उसकी की भी मदद नहीं करती सूखा पेड़ नजर आता है उसकी भी मदद नहीं करती तब ही उसे अराध्य की तरह सोने और चांदी की ड्रेस नजर आती है और वह तुरन सोने की ड्रेस जैसे ही पहनती है तो वह बहुत जादा बस सूरत हो जाती है खुद को इतना जादा बस सूरत देकर वह बहुत रोती है तब ही उसके सामने परी आ जाती है और वह तारा से कहती है तारा यह जादूई सोने और चांदी की ड्रेस सिर्फ उन्हीं लोगों की मदद करती है जो दूसरों की मदद करते हैं तुम तो कभी किसी की मदद नहीं करती और तुम खुद इतनी जादा सुन्दर थी लेकिन तुम अपनी सोतेली बेहन से जल कर यहां आई ताकि तुम और भी ज्यादा सुन्दर बन जाओ यह सब कुछ तुम्हारे घमंड और लालच की वजह से हुआ है अब तुम हमेशा ऐसे ही बस सुरत रहोगी तुम्हें तुम्हारे लालच और घमंड की सजा मिली है परी की यह बाते सुनकर तारा बहुत रोती है और वहीं दूसरी तरफ अराध्या की सुन्दर्ता के चर्चे दूर दूर तक होने लगते हैं और उसकी शादी एक राजकुमार से हो जाती है अपनी सोतेली मा के अत्याचार से बहुत दूर वह राजकुमार के साथ हस से खुशी अपने जीवन व्यतीद करती है।